नमस्कार दर्शकों, आप सभी अपने घरों में पेड़ पौधे जरूर लगाते होंगे, लेकिन कुछ पेड़ पौधे ऐसे होते हैं जिन्हें घर में अवश्य ही लगाना चाहिए और सही दिशा में लगाना चाहिए। यदि आपके घर में ये पेड़ पौधे रहते हैं तो आपके घर में कभी भी किसी भी बुरी शक्ति का दुष्प्रभाव नहीं पड़ता है। साथ ही आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती है, गृह क्लेश नहीं होते हैं और कोई बुरी घटनाएं भी नहीं होती हैं। आइए आपको बताते हैं दो पौधे ऐसे जिन्हें आप अपने घर में अवश्य लगाएं। यदि आप घर में पेड़ पौधे लगाते हैं तो आपके घर में धन दुगनी गति से आने लगता है, लेकिन बहुत से लोग यह नहीं जानते कि उनको घर में जितने भी पेड़ पौधे लगाए जाते हैं उनका उनकी ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा अधिक असर पड़ता है। तन, मन और धन पर पूरी तरीके से पेड़ पौधे असर करते हैं, क्योंकि इन्हीं पेड़ पौधे में से हमें अदृश्य शक्तियाँ हमारी रक्षा करती हैं और कई ऐसे पेड़ पौधे होते हैं जिन्हें गलत दिशा में लगा देने से उनकी अदृश्य शक्तियाँ हम पर दुष्प्रभाव भी करती हैं। जी और इन्हीं शक्तियों की सहायता से व्यक्ति का सौभाग्य चमकने लगता है और व्यक्ति का दुर्भाग्य भी खत्म हो जाता है। आइए हम आपको सुख समृद्धि प्राप्ति के लिए दो पौधे ऐसे बता देते हैं जिन्हें आप अपने घर में अवश्य लगाएं। इन लोगों के यहाँ लड़ाई झगड़े ज़्यादा होते हैं, असहनीय रूप से आप अपने घर में ज़्यादा बुराइयां देखते हैं, आप एक दूसरे से बातचीत करने में कतराते हैं। अक्सर ये घर के आपसी सदस्यों के बीच में होता है, आपस में अच्छी नहीं बन पाती है, लेकिन आप सोचते हैं कि घर में साथ में ही रहना है और घर में लड़ाई झगड़े भी कम करने हैं, तो आप अपने घर में तुलसी का पौधा अवश्य लगाएं। तुलसी के पौधे के पास आप केले का वृक्ष भी जरूर लगाएं और दोनों ये दो वृक्ष ऐसे हैं जो घर में होने ही चाहिए, तुलसी और केले का वृक्ष। तुलसी का वृक्ष आप सोमवार के दिन या फिर गुरुवार के दिन अपने घर में लेकर के आएँ और सुबह के समय लगाएं। वहीं केले का वृक्ष भी गुरुवार के दिन आप अपने घर में लगा सकते हैं, क्योंकि जब भी आप अपने घर में पेड़ पौधे लगाते हैं तो सुबह का समय ही चुनना चाहिए। सुबह के समय ब्रह्म मुहूर्त में आप इन्हें लगाएं या फिर आप 11-12 बजे के पहले इन पौधों को अपने घर में लगा लें। केले का वृक्ष आपको केवल ईशान कोण में ही लगाना चाहिए और तुलसी का पौधे के पास ही लगाना चाहिए, क्योंकि तुलसी माता लक्ष्मी का प्रतीक है और केला पौधा भगवान विष्णु का प्रतीक है। और आपको दोनों पौधे का विशेष ध्यान भी रखना चाहिए। दोनों पौधे में तांबे के लोटे से जल अर्पित करना चाहिए। तांबे का लोटा बहुत ही शुद्ध माना गया है, उसमें भरा गया जल भी बहुत ही अति शुभ्र माना जाता है और बहुत ही ज़्यादा ताकतवर वह जल हो जाता है। वहीं तुलसी की दाहिनी ओर केले का वृक्ष स्थापित करना चाहिए। केले के वृक्ष की बाईं ओर तुलसी का वृक्ष स्थापित होना चाहिए। इससे सुख समृद्धि दुगुनी तेजी से बढ़ने लगती है और आपके घर में कभी भी निर्धनता नहीं रहती है। सुख शांति बनी रहती है। आप इस उपाय को अवश्य कर लें। तुलसी का पौधा तो सभी लगाते ही हैं, लेकिन छोटा सा केले का पौधा अवश्य लगाएं अपने घर में। केले का पौधा बड़ा होने पर आप उसे किसी गार्डन में लगा दें, कहीं बाहर के स्थान पर लगा दें, लेकिन बड़ा केले का वृक्ष घर में ना लगाएं। इन दोनों पौधों को लगाने के साथ-साथ आपको इनमें जल भी विशेष व्यवस्था करनी चाहिए। रोजाना जल देना चाहिए और इनकी काट छांट भी प्रतिदिन करनी चाहिए। तुलसी के ऊपर मंजरी हमेशा लगी नहीं रहने देना चाहिए, मंजरी को समय-समय पर उतार देना चाहिए, वो उन पर कर्ज होता है। तो आप ये दोनों पौधे अपने घर में ज़रूर लगा लीजिए। आप इन दोनों पौधे को लगा के अपने घर में सुख समृद्धि और लक्ष्मी का वास कर सकते हैं। दर्शकों, और भी उपाय जानने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अधिक से अधिक दोस्तों फैमिली में, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। ऐसे ही कई उपाय देखने के लिए हमारे चैनल पर आइए ज़रूर, उन पर बहुत से उपाय डले हुए हैं, आप उन्हें अवश्य देखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता दी।